संसद सत्र के दौरान सोमवार का दिन बेहद हंगामे भरा रहा। दोपहर के समय जैसे ही लोकसभा में विपक्ष के नेता राहुल गांधी ने बोलना शुरू किया, हंगामे की शुरुआत हो गई। राहुल गांधी ने अपनी स्पीच के दौरान बोलते हुए भगवान शंकर की तस्वीर लहराई। इस दौरान स्पीकर ने उन्हें नियम पुस्तिका दिखा दी।
Of our refuge. Okay? Sir Shiv ji की फोटो नहीं दिखा सकते सर?
एक मिनट मान्य सदस्य। एक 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 मिनट एक मिनट एक मिनट।
सर शिव जी की फोटो मना है सर? सर मना है तो रख देता हूं सर।
एक नो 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 एक मिनट एक मिनट प्लीज। आपने सवाल उठाया। आपके माननीय सदस्यगण 353 का नियम बता रहे थे 352 का नियम बता no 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 please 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 no. आपने कहा इस नियम प्रक्रिया से सदन चलना चाहिए। नियम प्रक्रिया में कोई भी प्ले कार्ड कोई भी चिन्ह को सदन में नहीं दिखाया जा सकता। आपने कहा नियम से ऐसा नहीं है।
माइक दीजिए माइक दीजिए सर।
जी आप
सर क्या इस हाउस में शिव जी की फोटो दिखाना मना है?
मान्य सदस्य मान्य सदस्यगण कोई भी चित्र को दिखाने के का नियम नहीं है।
आप बस ये बता दीजिए सर, मना है या नहीं? तो शिव जी का चित्र इस साधन इस हाउस में दिखाना मना है? यहां पे दूसरी चीजों के चित्र दिखाए जा सकते हैं मगर शिव जी का चित्र नहीं दिखा जा, जा, जाया जा सकता। अगर मैं कह रहा हूं कि हमें इनसे प्रोटेक्शन मिली और मैं समझाना चाह रहा हूं कैसे प्रोटेक्शन मिली, आप मुझे चित्र नहीं दिखाने दे रहे हो। इसके बाद मेरे पास और चित्र हैं, मैं सब दिखाना चाहता था। स्पीकर सर, ये चित्र पूरे हिंदुस्तान के दिल में है, पूरा हिंदुस्तान इस चित्र को जानता है, समझता है। Everybody knows this image.
हालाँकि राहुल गांधी ने कहा कि भगवान शिव की तस्वीर के जरिए मैं कुछ बताना चाहता हूं। उन्होंने भगवान शिव के गले में लिपटे सर्प, हाथ में डमरू त्रिशूल और हाथ की मुद्रा का व्याख्या करते हुए सत्ता पक्ष पर निशाना साधा। राहुल गांधी ने कहा कि शिवजी से हमें कभी न डरने की शक्ति मिलती है, शिवजी से हमें सत्य से कभी पीछे न हटने की प्रेरणा मिलती है। राहुल गांधी ने कहा कि शिवजी के बाएं हाथ में त्रिशूल अहिंसा का प्रतीक है, अगर दाएं हाथ में होता तो यह हिंसा का प्रतीक होता। सत्य, साहस और अहिंसा ही हमारा सिंबल है। पौराणिक मान्यता के अनुसार भोलेनाथ का त्रिशूल तीन कालों को दर्शाता है, जो भूत, वर्तमान और भविष्य के बारे में बताता है। शिव जी के हाथ में त्रिशूल इस बात का प्रतीक है कि भगवान शिव के अधीन ही तीनों काल है। शिवजी का त्रिशूल तीन तत्वों को भी दर्शाता है, जो सत, तम और रजगुण का प्रतीक है। राहुल गांधी ने कहा कि सभी धर्मों में अहिंसा की बात कही गई है। हमारा देश अहिंसा का देश है। अहिंसा हिंदुओं का प्रतीक है और ऐसे में सत्ता पक्ष वाले हिंदू नहीं हो सकते, क्योंकि हिंदू हिंसा, डर और नफरत नहीं फैला सकते। इस पूरी खबर पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अभी के लिए बस इतना ही। एक बार फिर लौटेंगे एक नई अपडेट के साथ।